जो पंचायती राज के चुनाव हुए एक हत्या का दौर जो पश्चिम बंगौल में चला 57 से जदा लोगों की हत्याएं कर दी गई और हत्या के रास्ते सत्था कैसे बनाई जाती है उसका एक खेल पश्चिम्मिंगॉल में खिला गया लेकिन ममता बिनर्जी जी आपके मनसूपे कि आप ज़्यादा सीटे जीत पाएं आपके नाक के तले लोगों की हत्याएं की गई आपकी कानून विवस्ता चर्मरा गई आपके निर्देशों पर आपके पार्टी के कारेकरताओं ने गुंडा गर्दी की और पिछले आठनो वर्षों में जिस तरह से आपने गुंडों को सरक्षन देने का काम पश्चिम्मिंगॉल में किया है अपरादियों को सरक्षन देने का काम पश्चिम्मिंगॉल में किया है वो केवर अपना राजनितिक लाब लेने के लिए ममता बनर्जी जी ने किया है और पिछले चुनाब में देखने को मिला लेकिन पश्चिम्मिंगॉल की जंता ने मूँ तोड़ जबाब दिया पिछली बार के मुकाबले दुगने से ज़्यादा जीटे भारती अंता पार्टी जीती ये दिखाता है कि ममता बनर्जी जी का समय आइसा आइसा खतम होने जा रहा है इनके अपरादियों को जितना मर्जी सरक्षन दे लें जितने मर्जी हत्याएं करवा लें जितने मर्जी बंप फोड़ लें लेकिन बैलेट पर कमल ही खिलता है भारती अंता पार्टी को ही समर्थन मिलता है और जो लोग आज मनीपुर जाने का ढोंग कर रहे हैं मैंने उनसे आगरे कुछ दिन पहले एक प्रेस कॉन्फरेंस में भी किया था कि पश्चिम मेंगौल की महिलाओं के साथ जो अपरादी खटाई हुए उनकी जो हत्याई हुए चुनावों में जिन लोगों को मारा गया जिन लोगों ने अपने परिवार के सदस्यों को गवा खाया क्या कॉंघ्रेस और विपक्शितलों के लोग फश्चम मेंगौल आएंगे मेरा सवाल है O बश्चिमिंगॉल के ही कॉंग्रेस के सांसत और लोग सवा में उनके नेता से या अपने राजियों में इस गटबंदन के बाकी 19 सदस्यों को लाएंगे क्या करेंगे कॉंग्रेस के नेता मैं पूछना चाहता हूँ मेरा सवाल है उनसे जो बड़ी शान के साथ मनिपूर की और जहाज में बैट कर गए है कॉंग्रेस के लोग सबा के नेता से मैं पूछना चाहता हूँ क्या 19 सदस्यों को मनिपूर के बाद कलकत्ता लाएंगे पश्चिम बेंगौल में जिन लोगों की हत्या है हूँ उनके घरों में जाएंगे जिन लोगों के उपर अत्या चाहर किया गया कि उनके पास जाएंगे मेरा सवाल है कॉंग्रेस के नेताओं से और विपक्षिदल के नेताओं से क्या राज्यस्तान में प्रती दिन महिलाओं के साथ दुशकर्म होता है क्या इंगरेप किये जाते हैं क्या कॉंग्रेस को राज्यस्तान और बेंगौल की महिलाओं में उनकी और कोई सानुबूती नहीं मुक्यमंदरी के राज्यस्तान के घर से पांच किलोमेटर की दूरी पर एक महिला की साथ उसके बेटे के सामने उसका दुशकर्म किया जाता है मुख्यमंदरी के अपने ग्रेजिला जोदपूर में तीन लोगों को जिन्दा जला दिया जाता है कहीं पर पति के सामने पत्नी के साथ बलादकार किया जाता है उसको हत्या पर मजबूर होना पर यह सारी घटना राज्यस्थान की है तो पश्य मेंगौल और राज्यस्थान इंतजार कर रहा है इन 20 सदस्यों का जो मनिपूर तो गए संसतों चलने नहीं देते अगर संसत आपने चलने नहीं देनी संसत में आपने आना नहीं तो मनिपुर के बाद आप बेंगॉल जरूर आए और बेंगॉल के बाद राज्यस्तान जरूर जाए मेरा इतना ही अनुरोद i.n.d.i.a ये जो एक प्लैटफॉर्म बना है मैं फिर रिपीट करता हूँ i.n.d.i.a ये जो एक विपक्ष का गटबंदन बना है मेरा इनसे अनुरोद है कि आप आईए पष्चे मेंगॉल में हो रही हत्याएं पष्चे मेंगॉल में कानुन विविश्ता की चर्मराती उस्तिति और पष्चे मेंगॉल में महिला ओं के खराब बढ़ते अपराद जो एक महिला मुख्यमंद्री के नाक के तले हो रहा है उसको लेकर भी आईए सीरेंजन चौधरी जी यह जो आप i.n.d.i के कुछ सहियों की सदस्यों को लेकर गए हैं मनिपूर से वापसी में पश्यमेंगौल जुरूर आईए क्योंकि पश्यमेंगौल i.n.d.i.a इनके लोगों का इंसदार कर रहा है